हेलो, इस वीडियो में हम Home Tab के Editing Group के बारे में जानेंगे, जिसमें कि हम फिल कमांड के बारे में जानेंगे। तो फिल कमांड के जितने भी ये ऑप्शन है, जैसे Down है, Right है, Up है, Left है, Series है, Justify है, इन सभी को यहाँ पे करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे करेंगे Down. तो Down इसको समझने के लिए पहले क्या करेंगे हम, ये हमारे पास डेटा है, अगर हम इस डेटा को, जैसे यही डेटा यहाँ पे दिया गया है, इसका यहाँ पे सम करेंगे। तो सम यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद ऑटो सम यहाँ पे क्लिक करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे, ये सम यहाँ पे आ जाएगा। अगर यही सम हमें नीचे चाहिए, यहाँ तक चाहिए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, फिल कमांड पे जाएंगे यहाँ पे और इसके मोर बटन पे जाएंगे और Down पे क्लिक करेंगे। तो Down पे क्लिक करने के बाद क्या होगा, जितनी रेंज हमने सेलेक्ट की है उतनी रेंज तक ये फिल होके आ जाएगा। ये देखो Down पे क्लिक किया तो ये सभी का यहाँ पे सम आ गया। तो ये जितनी रेंज हमने सेलेक्ट की थी उसी रेंज तक ये सम होके आया। इसके बाद इसको डिलीट किया, ये सारा डिलीट किया। डिलीट करने के बाद अगर हम नीचे से यहाँ से ऊपर की तरफ ये सम यहाँ पे निकालना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और ऑटो सम यहाँ पे क्लिक किया, एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करने के बाद अब रेंज सेलेक्ट करेंगे कि कहाँ तक हमें चाहिए, तो यहाँ से लेके ये ऊपर तक हमने ये सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद हम फिल कमांड पे जाएंगे। फिल कमांड पे जाने के बाद यहाँ पे Up पे जाएंगे। ये देखो Up पे क्लिक किया, Up पे क्लिक करने के बाद ये सारा सम यहाँ पे होके आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे फिल होके आ गई है। इसके बाद अगर इन सभी का सम यहाँ पे चाहिए तो हम क्या करेंगे, इन सभी को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे सम चाहिए, ऑटो सम पे क्लिक किया, सभी का सम यहाँ पे आ गया। इसके बाद ये सभी का सम यहाँ पे यहाँ तक हमें चाहिए तो हम क्या करेंगे, इनको सेलेक्ट करेंगे Left साइड की तरफ, Left साइड की तरफ यहाँ तक सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद हमने यहाँ तक सम चाहिए तो हम यहाँ पे फिल पे जाएंगे। फिल पे जाने के बाद यहाँ पे Left पे जाएंगे। ये देखो Left की साइड ये फिल होके आ जाएंगे। अब यही काम हम यहाँ से करेंगे, Right साइड करेंगे। तो इसके लिए क्या है, इसको डिलीट किया, सारे को ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद ये सम इसका यहाँ पे किया हमने, ये सम किया। सम करने के बाद अब जो है Right साइड के लिए हम यहाँ तक ये सम चाहिए, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसको सेलेक्ट किया यहाँ तक। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हम फिल कमांड पे गए। फिल कमांड पे जाने के बाद अब Right पे क्लिक करेंगे। ये देखो Right पे क्लिक किया, ये जो सम है Right की तरफ यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद हम Auto Fill में Series को करेंगे तो Series में पहले क्या करेंगे, सपोज करो यहाँ पे हमने एक लिखा, एक लिखने के बाद यहाँ पे इसको सेलेक्ट करेंगे, फिल कमांड पे गए, फिल कमांड पे जाने के बाद Series पे गए, Series पे जाने के बाद Series इन ये आ जाएगा कि रोज़ में करनी है या कॉलम में करनी है। इसके बाद टाइप आ जाएगा, टाइप में Linear, पहले हम ये Linear करेंगे, Linear पे यहाँ पे सेलेक्ट ही है, यहाँ पे क्लिक करके रखेंगे। इसके बाद ये जो वैल्यू है, जैसे ये वैल्यू एक लिखी हुई है, एक के बाद दूसरी आए, दूसरी के बाद तीसरी आए, इसके बाद अगली वैल्यू आए, तो ये कैसे करेंगे, ये यहाँ पे एक लिखा, एक लिखने के बाद यहाँ पे हम कहाँ तक आए, यहाँ पे फाइव लिखा, तो फाइव लिखा, लिखने के बाद ये जो है यहाँ पे Series इन में कॉलम दिया हुआ है कि ये नीचे तक यहाँ तक आए, तो कॉलम यहाँ पे सेलेक्ट है, फाइव तक चाहिए, ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो है एक से लेके ये फाइव तक आएगी। हमने इसको नीचे तक सेलेक्ट किया था, लेकिन हमने स्टॉप वैल्यू जो है यहाँ पे फाइव लिखी हुई है, तो ये फाइव तक आएगा। तो इसके बाद अगर हमने ये रोज़ में करना है तो इसको कैसे करेंगे, इसको यहाँ से डिलीट किया, यहाँ पे हमने वन लिखा, इसके बाद इसको सेलेक्ट करेंगे, यहाँ तक रेंज सेलेक्ट की, सेलेक्ट करने के बाद फिल कमांड पे जाएंगे, Series में जाएंगे। अब रोज़ में करना है तो रोज़ यहाँ पे रोज़ पे क्लिक किया, इसके बाद Linear, इसके बाद यहाँ पे स्टेप वैल्यू, यहाँ पे स्टेप वैल्यू वन रखी है हमने, और ये जो स्टॉप वैल्यू है यहाँ पे हमने सिक्स रखी। इसके बाद ओके पे क्लिक किया तो ये सिक्स तक जाएगा। ये देखो ये वैल्यू जो है सिक्स तक यहाँ पे आ जाएगी, सिक्स तक आई क्योंकि यहाँ पे हमने स्टॉप वैल्यू लिखी थी सिक्स तक, तो ये सिक्स तक यहाँ पे लिखा हुआ आया। इसके बाद इसको यहाँ पे अंडू करेंगे। अंडू करने के बाद ये जो है वन यहाँ पे हम इसको अगर मल्टीप्लाई करना चाहते हैं थ्री से और आगे भी थ्री से मल्टीप्लाई होता रहे तो ये कैसे करेंगे, यहाँ पे वन लिखा, इसके बाद ये रेंज सेलेक्ट की हमने, यहाँ तक, यहाँ तक रेंज सेलेक्ट की। इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे फिल कमांड पे जाएंगे, Series पे जाएंगे, इसके बाद हम ये Growth पे क्लिक करेंगे। Growth पे क्लिक करने के बाद ये जो वन जो है ये मल्टीप्लाई किससे करना है हमने, ये मल्टीप्लाई करेंगे हम थ्री से, तो हम यहाँ पे लिखेंगे थ्री। तो थ्री के करने के बाद हम ओके पे क्लिक करेंगे, तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो वन जो है मल्टीप्लाई थ्री से किया तो थ्री आ गया ये। इसके बाद आगे थ्री से मल्टीप्लाई किया, इसके बाद थ्री से फिर मल्टीप्लाई किया, ये सारी ये जो है Growth वैल्यू यहाँ पे आ गई। तो इस प्रकार हम ये वैल्यू निकाल सकते हैं। इसके बाद इसको डिलीट किया, ये वैल्यू डिलीट की। डिलीट करने के बाद हम यहाँ पे date लिखेंगे। तो date को कीबोर्ड से कैसे लिखा जाता है, इसके लिए कंट्रोल प्लस सेमीकोलन क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये date यहाँ पे आ जाएगी।
date आने के बाद इसको हम यहाँ पे बड़ा करेंगे, ये बड़ा किया, इसको यहाँ पे क्लिक किया और इसको सेलेक्ट किया date को, ये यहाँ तक हमने सेलेक्ट की। सेलेक्ट करने के बाद आप क्या करेंगे, फिल कमांड पे जाएंगे, Series पे जाएंगे, इसके बाद date पे यहाँ पे क्लिक किया हुआ है। इसके बाद ये जो है यहाँ पे डे, तो डे आएंगे यहाँ पे, जैसे 19 है, 20 है, 21 है, ये इस हिसाब से आएंगे। तो यहाँ पे हमने वैल्यू, स्टॉप वैल्यू यहाँ पे लिख दी, सपोज करो यहाँ पे लिखी हमने 22, 22 यहाँ पे, इसके बाद 04, इसके बाद 2020 ये लिखा। लिखने के बाद यहाँ तक ये 22 तक ही आए तो ओके पे क्लिक किया तो ये देखो date ये जो है 22 तक आएगी। ये देखो 19, 20, 21, 22, 22 तक ये date आएगी, क्योंकि हमने जो स्टॉप वैल्यू है वो 22 तक लगाई हुई है, तो यहाँ तक ये वैल्यू आ गई। अगर ये सारी चाहिए तो इसको यहाँ पे अंडू किया, इसके बाद सारी देखने के लिए फिल कमांड पे जाएंगे, Series पे जाएंगे, इसके बाद यहाँ पे 1 ही है, इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो ये सारी date यहाँ पे आ जाएगी। ये देखो सारी date यहाँ पे आ गई है। अब क्या है, जैसे यहाँ पे 2 का गैप चाहिए, जैसे 19 है, उसके बाद 20 यहाँ पे दिया हुआ है, 21 आना चाहिए, 2 2 का गैप आना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे फिल पे जाएंगे, फिल पे जाने के बाद Series पे जाएंगे और यहाँ पे स्टेप वैल्यू यहाँ पे लिखेंगे हम 2 लिखेंगे, 1 की जगह यहाँ पे 2 लिखेंगे, 2 का गैप यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो 2 लिखा, ओके पे क्लिक किया, आप देखो ये देखो 19, इसके बाद 21, 23, 25, 27, ये देखो date ये जो है ये चेंज होगी यहाँ पे, और ये जो मंथ है और ईयर है ये सेम रहेगी। अगर हम ये मंथ चेंज करना चाहते हैं, जैसे 4 है, 5 है, 6 है, इस हिसाब से आए तो ये सारा सिलेक्ट किया हुआ है। इसके बाद Auto Fill पे जाएंगे, Auto Fill पे जाने के बाद Series पे जाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे मंथ पे क्लिक करेंगे। मंथ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे 1 ही रखा कि 4 5 6 इस हिसाब से आए, तो यहाँ पे ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये date सेम रही। इसके बाद ये जो मंथ है ये देखो यहाँ पे चेंज हो गया, 4 5 6 7 8 9, इस हिसाब से ये मंथ चेंज हो गया। अगर हम यहाँ पे ईयर चेंज करना चाहते हैं तो ये कैसे चेंज करेंगे, ये सेलेक्ट ही है। इसके बाद यहाँ पे फिल कमांड पे जाएंगे, Series पे जाएंगे और यहाँ पे ईयर पे क्लिक करेंगे।
यहाँ पे ईयर पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक किया, तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे date सेम है, इसके बाद यहाँ पे मंथ सेम है, इसके बाद ईयर देखो यहाँ पे चेंज हो गया है twenty, twenty one, twenty two, twenty three। तो इस हिसाब से ये ईयर यहाँ पे चेंज हो गए हैं। इसके बाद date का अगला ऑप्शन करेंगे तो फिल पे जाएंगे, फिल पे जाने के बाद Series पे जाएंगे, इसके बाद वीक डे। तो यहाँ पे जो वीक डे लिया जाता है वो सैटरडे और संडे को छोड़ दिया जाता है। तो यहाँ पे वीक डे पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो 19, 20, 21, 22, 23, 24 और यहाँ पे जो है 25 और 26 यहाँ पे नहीं है। तो यहाँ पे सैटरडे और संडे नहीं है। इसके बाद 27, 28 यहाँ पे आ गया। तो अगर वीक डे लेंगे तो वहाँ पे सैटरडे और संडे को नहीं लिया जाएगा, बाकी जो date है यहाँ पे आ जाएगी। तो ये date का हो गया। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद अगला जो है फिल कमांड में वो है Series का Auto Fill. तो इसको कैसे करेंगे, इसको करने के लिए पहले इसको कैंसिल करते हैं। यहाँ पे लिखते हैं वन, यहाँ पे वन लिखा। वन लिखने के बाद इसको यहाँ तक नीचे तक सेलेक्ट करते हैं, यहाँ तक। इसके बाद इसको अगर वन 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 ये सभी में लिखना है तो हम क्या करेंगे, Auto Fill पे जाएंगे। ये देखो यहाँ पे फिल कमांड पे गए, Series पे गए और यहाँ पे Auto Fill क्लिक किया। इसके बाद ओके पे क्लिक किया तो ये देखो वन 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 सभी में लिखा हुआ यहाँ पे आ गया। इसके बाद इसको मिटाया, ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद अगर हम यहाँ पे और उसको Auto Fill के जरिए काउंटिंग लिखनी है तो इसको कैसे करेंगे, यहाँ पे वन लिखा, इसके बाद टू लिखा। टू लिखने के बाद यहाँ पे कहाँ तक काउंटिंग लिखनी है, सपोज करो यहाँ तक हमने काउंटिंग लिखनी है। तो यहाँ पे फिल कमांड पे जाएंगे और फिल कमांड पे जाने के बाद Series पे जाएंगे और इसके बाद Auto Fill और इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो सारा यहाँ पे Auto Fill होके आ जाएगा। इसके बाद हम यहाँ पे कोई नंबर लिखते हैं, जैसे यहाँ पे टू लिखा। टू लिखने के बाद यहाँ पे फिफ्टी लिखते हैं। फिफ्टी लिखने के बाद हम क्या करना चाहते हैं, इनको बराबर में बांटना चाहते हैं टू से लेके फिफ्टी तक। तो ये कैसे करेंगे, इन सभी को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद फिल कमांड पे जाएंगे। फिल कमांड पे जाने के बाद Series पे जाएंगे। Series पे जाने के बाद यहाँ पे ट्रेंड पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो सभी ये डिवाइड होके यहाँ पे आ जाएंगे। इसके बाद इन सभी को यहाँ पे मिटाएंगे, ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद अब क्या करेंगे, हम यहाँ पे कुछ लिखेंगे। जैसे यहाँ पे हमने लिखा how to make A I D.
यहाँ पे हमने लिखा how to make a ID. तो ये लिखने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद Auto Fill पे जाएंगे। Auto Fill पे जाने के बाद Justify पे क्लिक किया, Justify पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो how to, ये how to अलग सेल में है, मेक ए आईडी ये अलग सेल में है। तो इस तरह से ये Justify में अलग-अलग सेल में बन जाएगा और ये जितना हमारा ये सेल है उतने सेल में ये आ जाएगा। तो इस वीडियो में हमने फिल कमांड के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।